हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर मैं अकसी वम और आप देख रहे हैं हमारी यूट्यूब टेक्स गून पर चलिए हम अपने आज की वीडियो इस्टाइट करते हैं दोस्तों हमारी आज की वीडियो है आपको आज की इस वीडियों पूरी डीटेल बताएंगे आपको इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं क्या-क्या डाउट्स हैं आपको इसमें ए-to-z questions के answers हम आपको आज की इस वीडियों बताएंगे तो दोस्तों पूरा देखेगा चलिए दोस्ते वीडियों करते हैं स्टार्ट यह रहे हमारे कुछ questions आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मैं आपको आज की इस वीडियों में हम आपको दिखाएंगे और मैं आपको बताऊंगा भी कि इन सारे प्रॉब्लम्स का questions का solutions और answers आपको मतलब कॉम्प् क्रीट में है क्या है तो दोस्तों complete प्रेक्शन जो आपके फोन का एक तरह से protection plan है जो की वन यह की होती है आपको जो है वन के अंदर एक साल के अंदर आपके फोन में कोई वीशु आती है इस यह आपको आपके फोन का एक्शिदेंटल डेमेज हो जाता है उसमें आपका फो बनेगा या फिर आपको उसके पैसे मिल जाएंगे आपको उस फोन को बनाने के लिए इसमें और भी बहुत सारे बेनिफिट्स है और मैंने दो तो बता दिया है दोस्तों तीसरा बेनिफिट यह है कि अगर आपको हार्वेर या फिर सब्वेर इसू आता है कोई भी डेमेज आ आपको पैसे मिल जाएंगे फ्रेमे बनाने के लिए दोस्तों इसके बेनिफिट्स मैं आपको फिट्स एक बार मता दाता हूं दोस्तों पहला बेनिफिट्स यह है एक्सिडेंटल डैमेज हो जाता आपके फोन का मतलब गलती से बिल कर टूट गया आपको स्क्रीन डिस्प् लिए दोस्तों दूसरा बेनिफिट्स यह है कि लिए जैसे कि आपके फोन में पानी गिर गया आपको फ्रेमे बना कर दिया जाएगा लिए तो पैसे मिल जाएंगे या फिर कोई भी हाट वर सब्सक्रीड इसु तो दोस्तों यह आपको तीन प्रब्लम से और भी बहुत सार कोई बीइसु हो आप प्लीट और लिये हुए हैं आपको प्लिपकाट के तरफ से फोन बना कर दिया जाएगा या फिर आप उसके पैसे मिल जाएंगे आपको फोन को बनाने की आ दोस्तों आप समाझ ही गया होंगे complete model protection के बारे में अब हम बात कर लेते हैं कि complete model protection हम खर दे कैसे कैसे पर्चेस करें दोस्तों आप जब भी स्मार्टफोन पर्चेस कर रहे हैं तो आपको product page पर ही नीचे जब जाएगा अब कर लेगा अपको जो दिख जाएगा complete model protection का option आप उसे add करके select करके purchase कर लेजएगा बाय कर लिजएगा तो आप जब phone खर दे तो आप नीचे जाएगा फोन वाले product page पर ही तो आपको complete model protection का option दिख जाएगा आप इसे select करके आप इसे buy कर ले खरीब ले तो यह आपके phone के साथ order होता है तो दोस्तों यह बात रहे है कि हमने तो complete model protection phone के साथ खेंद लिया अब बात आती है कि हमारे phone में यह कुछ भी damage हुआ आप इसे claim कैसे करें आपका phone का display गिर कर टूट गया accidentally तो आप इसे claim कैसे करें तो दोस्तों claim करने के लिए आपको क्या करना है आपको जो है डेमेज हो गया और उसमें उसका screen तूट गया ब्रॉकन हो गया उसका screen आप उनको यह इसू बता दिजिएगा और with policy ID आप जो complete mobile protection purchase करते है उसका policy ID होता है तो आप उनको बता दिजिएगा देन वह आपका जो है यह request जो है complaint जो है submit कर लेंगे तो submit करने के बाद वह submit करने से पहले वह आपसे भी पूछेंगे कि sir आपको जो है इसमें cash payout claim किजएगा या फिर repair claim किजएगा कि आपका फोन फ्लिप काट बना कर देगी service center से आपकी घर से आपका फोन ले जाएगी और service center बना कर इदम original पार्ट लगाएगी और आपके घर फिर वापर डिलिवर्ट कर दिए जाएगा आपका फोन मतलब आपका पैसा आपके बैंक राट में आ जाएगा तो यह आप उनको बता दीजेगा वह से पुछ लेंगे तो आप उनको बता दीजेगा आपको क्या कौन सा claim करना है repair claim या फिर cash payout claim आप उनको बता दीजेगा यह बताने के बाद आप आप जो है वह submit कर लेंगे यह complaint देन आ इसांप गया है broken display के साथ with IMEI number के साथ तो आपको उन सारे फोटोज को upload करके submit करना है कि अब आपको पैसा मिलना चाहिए तो वह चेक करेंगे आपको देखेंगे आपको पैसा आपके बैंक काउड में आ जाएगा यह बहुत सिंपल स्टेफ है दोस्तों आप इस तरह से क्लेम कर सकते हैं तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कंप्लीट मौल प्रेटेक्शन के ब आपके फोन का प्रोटेक्शन प्लान है एक तरह से जो की वन यर का है और इसे परचेस कैसे करना यह भी मैंने बता दिया प्रड़क्ट पेज पर ही नीचे जाकर एड करके आप परचेस कर सकते हैं और दोस्तों मैंने आपको यह भी बता दिया कि इसे क्लेम कैसे करना है तो कुछ और बी इसमें क्वेस्ट हैं डाउंट साले लोगों को तो मैंने और बढ़ने रहे हैं वीडियो में मैं आपको और ब्रेटेक्शन के रिलेटड अभी क्लियर करने वाला हूं चलिए दोस्तों मारा नेस्ट कोस्चिँन हैं कया यह सर्वीस को प्रवाइब करता हैं कौन यह पैसा देता है तो दूस्तों बात करते है कि यह युआ जो पैसा मिलता है यह को यह इस प्रवाइब करता है तो दूस्तों फ्लिपकार्ट जो है इडा सांत्थफ अगवर minority पैस प्रशेसिंग करती है जो सब सब्सक्राइब करती है वह बजाए जलियांस तो दोस्तों नेक्ट कोस्टन यह है कि क्या हम फोन परचेस करने के बाद फोन खरीदने के बाद पॉन खरीदने के बाद बात करते हैं नेक्स्ट कोश्टन की धlles नेक्स्ट यह है कि हमारा पॉलसी कैसे एक्टिवेट होगा तो दोस्तों पॉलसी एक्टिवेट करने के लिए कि इसमें आपको कोई भी झांजट नहीं है आपको जो यह बस फोन ओडर करना है कंपीट मोयल प्रटेक्शन के साथ एड करके उसी समय से आपका जो है आपको पॉलसी एक्टिवेट हो जाएगी दोस्तों बात करते हैं कि हमें इस पता कैसे चलेगा कि हमारा जो पॉलसी है कि दोस्तों बात करते हैं कि हम कब क्लेम कर सकते हैं मतलब इसका टाइमिंग क्या है दोस्तों मैं आपको बता दू आपका भी भी क्लेम कर सकते हैं कोई टाइमिंग नहीं आप आपका जब मन करें आप तब क्लेम कर सकते हैं और इसका जो मतलब जो टाइम होता है कि इसका जो तो मतलब एक समय होता है कि आप जो एक साल तक का इसका जो है प्लैन है तो आप एक साल के अंदर में आप कभी भी क्लेम कर सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों बात करते हैं कि अगर आप अपना फोन चाहते हैं कि यह कंपनी बना करते तो आप जो फोन दे रहे हैं अपना तो उसम तो आपका फोन जो है फॉर्मेट किया जाए इसलिए अगर आपका कोई भी इंपोर्टेंट डेटा है तो आप उसे पहले ही कॉपी कर ले बैकप कर ले दोस्तों यह मतलब हमारा फोन दिये हुए है रिपियरिंग के लिए तो यह कब तक हमें बनकर मिल जाएगा हमारे घर पे तो दोस्तों हमारा next question है क्या हम multiple claims raise कर सकते हैं मतलब एक से ज्यादा claim कर सकते हैं तो दोस्तों आप सब्सक्रेंट है आप जो है एक ही बाद कर सकते है आप पिर कोई भी इसू होता है आपको हाड़वेर सॉफ्ट्वेवर में तो आप मल्टिपल टाइम्स क्लेम कर सकते हैं एक से ज्यादा बार आप क्लेम कर सकते हैं दोस्तों बस एक्सिदेंटल स्क्रीन डेमेज और लिक्विड डेमेज वाटर डेमेज उसमें आप सिर्फ एक ही ब सब्सक्रेणा कर सकते हैं फिर से यहाँ और थो बहुत इप्रडेंट है काम दोस्तों मान के चलिए आपने कोई फोन और के साथ के साथ और किया है और आप चाहते हैं वह फोन रिप्लेश्ड हो जाए तो आपने वह फोन रिपलेश्ड भी कर दिया तो रिप्लेश्मेंट को आपके पास आया तो इसमें तो complete mile protection नहीं है लिए पर आपको पुछ बाब ने कंपने के लिए आपको जो है jeep's help line पूरा इसे बता देगा है तो इस से लिंक कर देंगे उसे आपको जो है इसमें बस आपको ब्रांड मॉडल और आइपोन का आइम इया नमबर आपको बताना होगा उनको तो आप यह सब उनको बता दिजएगा आपका जो प्लान है वह इस फोन पर ट्रांसफर दोस्तों नेच्ट कोस्टिन यह है कि अगर आपका फोन किसी से बेच रहे है और आपने जो अपने नाम पर आपके नाम पर है तो आप यह यह नाम पर ट्रांसफर दोस्तों यह बिल्कुल ट्रांसफर हो जाएगा आप जो है जिसे भी बेच रहे है अपना फोन पर आपको बस जीप सेल्पलाइब नमबर करना आप आपको इस नमर पर कॉल करके आपको उनको बता देना है कि मैं यह फोन बेच रहा हूं तो आप ज आपसे नमर का नेम फोन नमबर और एड्रेस पुछेंगे और यह बस हो जाएगा उनके नाम पर ट्रांसफर दोस्तों यह जी कुछ यह कम्प्लीट मोल प्रेटेक्शन से रिलेटेड तो आप मुस्से कॉमेंट सेक्शन पूछ सकते हैं मैं जयूर रिप्लाई करेंगा दोस गाल दोस्तों मैंने जय कंप्लीट मोल प्रेटेक्शन का मैने एक बार क्लेम भी किया है तो मैंने कैसे कैसे क्लेम किया है मुझे पैसे मिल गया थी पैसे मेना प्रेसे काशल केंग करने दोस्तों कुछे मानेद के दो इस तो मैंने sang well क्लेम किए मैं किया ना किया जाता है तो फूर अगर आप अपने नहीं का क्ट आ जाता है तर यह वेग मैंने बता एक क्लेम केंग सकते हैं तो यह थीत ही हमारे आज सारी वीडियो की नोटिफिक्रिक्रिया साथ समते रहेंगी तो चले दोस्तो चलते हैं नेक्ष्ट चले दोस्तो आज के लिए वस इतना है